जै गुरुदेव सच्चे सादक के लिए एक अंतरंगवारता के अगले सत्र में मैं स्वामी वैशंपायन आर्ट आफ लिविंग फाउंडेशन से आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आज का यह ज्यान पत्र पढ़ लेंगे फिर उस पर चर्चा भी होगी यह ज्यान पत्र दस मुई 2001 मौन्ट्रियल आश्रम कैनेडा में दिया गया शिर्शक है जीवन सपना है या बूज है या मजाग है प्रायर जब तुम खुश होते हो तुमें जीवन एक सपना लगता है क्योंकि तुमें इसकी वास्तविक्ता पर विश्वास नहीं होता जब दुख होता है तुमें जीवन एक बूज लगता है तब तुम छोटी-छोटी बातों को भी बहुत गंभीर तासे लेते हो और बना देते हो जो व्यक्ती सच्मश सुख की स्तिती से गुज़रा है वह महसूस करता है कि सुख भी बूज है यदि तुम दुख को पूरी तरह समझोगे तब तुम महसूस करोगे कि जीवन एक सपना है तुमारे हर दुख की परिस्तिती को उंगली पकड़ कर या गोद में लेकर पार कराया गया है और तब तुम्हें अनुबव हुआ कि जीवन तो एक सपना ही है केवल जब तुम जीवन को एक सपना सपन या बूज या चुपकुला समझते हो तबी तुम केंद्रित हो सकते हो यदि तुमने दुख की परिस्तिती को वास्तव में समझा है तुमको लगेगा कि जीवन वास्तविक्ता में ही एक सपना है एवन दुख और सुख के बीज जीवन तो एक मजाग है जीवन बड़ा अनिश्चित है इससे पहले की वह तुमें छोड़ दे जान लो कि जीवन एक सपना है बोज है या मजाग है प्रश्न गुरु जीवन एक मजाग कैसे है श्री श्री तुम एक मजाग को प्रश्न नहीं करते मज़ाग पर प्रश्ण करने पर वह मज़ाग नहीं होता बोज पर भी प्रश्ण मत करो जीवन और उसकी गटनाओं पर प्रश्ण करना समय नश्ट करने जैसा है बोज तुम्हें गहराई में ले जाता है यह तुम्हें अपने अंतक्रम की और ले जाता है एक SWAPNA तुम्हें सजक्ता की और ले जाता है और जीवन को एक मजाध समझने पर तुम हलके हो जाते हो सत्ह केवल यह है कि जीवन सपना है बोज़ या मजाख है जब तुम यह मैसूस करते हो तब तुम केंधरित हो सकते हो तो जीवन सपना है बोज या मजआख है? आपको याद है पिछला जो ज्ञानपत्र हम ने चर्चा किया था उसमें प्रतिष्टा और सनमान से अगर वो सुनेरा फीरा ना बनाना चाहते हो प्रतिष्टा को और सनमान को तो गुरुदेव ने यही उसका बाहर निकलने का रास्ता बताया था क्या कि जीवन को सपना बोज या मजाग समझो याद है आपको उसी का यह continuation मुझे लग रहा है तो अगर जीवन को आप सपना या बोज या मजाग समझोगे ना तो बहुत सरल और स्वाबाविक रह अगर उसको बहुत सीरियसली लिया हम मजाग में हमेश्य ऐसे कहते हैं कि जीवन को बहुत सीरियसली मत लो क्योंकि अगर जीवन को सीरियसली लोगे तो आईसीव में जाना पड़ेगा इसलिए गुरुदें भी कहते है या तो जीवन को सपना समझो बहुत समझो या मजाग समझो जिसके वजह से तुम सरल और स्वाभावी जीवन जीपाओगे और वही अल्टिमेट उद्देश है जीवन जीओगे तो फिर दुख का समंदर है जितना और स्वाभाविक बनोगे दुख का समंदर है गुरुदें बही कहते हैं प्राय जब तुम खुश होते हो जीवन तो एक सपना लगता है क्योंकि तुम्हें इसकी वास्तविक्ता पर विश्वास नहीं होता सभी बात है ज बहुत कुछ खुश होकर मन के हिसाब से कुछ हो गया तो ऐसे लगता है अरे यह सच है क्या सपना है दूसरा जब तुम दुखी होते हो तो जीवन एक बोज लगता है ये भी सही बात है जब हम बहुत दुख में होते है तो ऐसे लगता है अरे यह क्या मैं डोरा हूँ जा रहे हो, गुटन लगती है, इसलिए कोई दुखी होना नहीं चाहता क्योंकि वो बोज है, तब तुम छोटी-छोटी बातों को बहुत दंबीर मना देते हो, जो वेकती सचमुष सुख की स्तिती से गुजरा है, वह महसूस करता है, सुख भी बोज है, लेकिन एक जिसने ब पूरी तरह समझोगे, तब तुम महसूस करोगे कि जीवन एक सपना है, और दुख को पूरी तरह के से अनुबव किया ना, तो पता चलता है, दुख भी सक्के नहीं है, वास्तविक्ता नहीं है, सपना है, तुमारे हर दुख की परिस्तिती को उंगली पकड़कर या गोध में लेकर पार कराया गया है, तब तुम्हें अनुबव हुआ कि जीवन सपना है, दुख की परिस्तिती में भी आपने अनुबव किया होगा, जैसे कोई दिव्य शक्ती ने, या सुरुष्टी, जो भी आप उसे कहो, कि उसने आपको बोध में बिठा कर, या आपकी उंगल थान कर, उंगली पकड़कर उस दुख से बहुत स्किलफुली बाहर निकाला है, तब लगता है रे जीवन तो सपना ही है, केवल तुम जब जीवन को सपना, बोज या चुटकुला समझते हो, तभी तुम किंद्रित हो सकते हो, किंद्रित जीवन में होना है तो जीवन को सपना समझना पड़ेगा, बोज समझना पड़ेगा, चुटकुला समझना पड़ेगा, या अनुबव करना पड़ेगा, समझना नहीं पड़ेगा, मैं कलपना करने की बात नहीं कर रहा हूं, या गुरु देव भी कलपना करने की बात नहीं कर रहे है, गुरु देव कह रह वास्तों में एक सपन है ए्वंग ऑधना की जैसे लगता है तो सुक के और एक्स्ट्रीम सुख या एक्स्ट्रीम दुख के बीच का जीवन तो मजाग ही है जीवन बड़ा अनिश्चित है इससे पहले की वह तुमें छोड़ दे जान लो कि जीवन एक सपना है बोज है या मजाग है देखो परम वहराग्य इसे जीवन में इस बात को जीवन में उतारन से ही आएगा जीवन एक ना एक दिन तुमको छोड़के जाएगा अगर तुम जद में हो तो मरना निश्चित है यहां से जाना निश्चित है इस देखो छोड़ना निश्चित है लेकिन जितने जल्दी आप ये समझ जाओगे जीवन सपना बोज या मजाग है फिर वो देखो कितने सारे लोग जब इस दुनिया को अलविदा करने का समय आता है तो बड़े दुखी होते हैं बड़े परिशान होते हैं क्यूंकि बहुत सीरिसली जी रहे गंबिरता को पकड़के बैटे जीवन को अब छूटने का समय आ रहा है तो छूट नहीं पा रहा है कितने करने आपने देखा होगा उम्र बढ़ रही है लेकिन वह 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 एक कहते हैं वहीराग के जागरत नहीं हो रहा है अभी तक छूट नहीं पा रहा है हाथ से कुछ भी तो वही गुरुदेव कह रहे हैं जीवन आपको छोड़के जाने ही वाला है उससे पहले ही तुम समझ ज नहीं ही रहेगी प्रश्ण जीवन एक मजाग कैसे है गुरुदेव तुम एक मजाग को प्रश्ण नहीं करते हैं अगर आप तो जानना है जीवन मजाग कैसे है तो मजाग को प्रश्ण नहीं किया जाता है ना मजाग एंजॉय किया जाता है तो सिंपल गुरुजी क्या कह रे जीवन को एंजाय करो प्रिश्ण मत पूछो प्रिश्ण दुख का प्रतिक होता है मजाग पर प्रिश्ण करने पर मजाग ही नहीं रहता सही बात है मज़ाग को अगर आप प्रिश्ण करोगे फिर वो मज़ाग ना रहा बोज पर भी प्रिश्ण मत करो जीवन और उसकी घटनाओं पर प्रिश्ण करना समय निष्ट करना है प्रश्ण दुख की और ही ले जाएगा बोच पर जीवन पर किसी पर प्रश्ण मत करो ये समय को बरबाद कर रहे हो तुम बोज तुम्हें गहराई में ले जाता है यह तुम्हें अंतकरण की और ले जाता है एक सुपना बोज तुम्हें गहराई तक ले जाता है बीप सोचने पर महसूस करता है स्वपन तुम्हें सजगता की और ले जाता है और जीवन को मजाग समझने पर तुम हलका फुलका महसूस करते हो सत्यक केवल यह है कि जीवन सपना है बोज यह मजाग है जब तुम यह महसूस करते हो तब तुम केंद्रित हो सकते हो तो जीवन को सुपन, बोज या मजाग जब समझते हो तभी केंद्रित हो सकते हो वरना केंद्र से दूर जाते रहोगे बहुत ही सुन्दर यह ग्यान पत्र गुरुदेव ने एक मारगा हमें बताया है जीवन में कहां तक पहुचना है इस ज्यान पत्र से आपको भी कुछ अनुभूतिया होगी होगी जरूर मुझे कमेंट सेक्षन में लिखकर बताना इससे जुड़ेवे कुछ प्रश्न है उसको भी जरूर कमेंट सेक्षन में आप लिखना उसके उपर हम आने वाले दिनों में चर्चा करेंगे आज के लिए तो यहीं पर रुकते हैं कल दुबारा मुलाकात होगी इसी जगह इसी समय किसी नए विशे के साथ तब तक के लिए शुबरात्री जय गुरुदेव